तो welcome to my another mini blog. पता है घर पे एक मैगी पड़ी हुई थी तो मैं सोच ही रही कि मैं क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, क्योंकि मुझे मैगी खाने का बिल्कुल मन नहीं था। तो इसको थोड़ा सा हम इंटरेस्टिंग बनाने के लिए एक नई recipe लेकर आ चुके हैं। तो इसको आपको फुल वॉच करना पड़ेगा, तभी आपको समझ आएगा कि एक्चुअली में ये recipe क्या है। तो आप लोग को तो लग रहा होगा कि मैं नॉर्मल मैगी बनाऊँगी, तो बिल्कुल ऐसा नहीं है। तो देख सकते हो यहाँ पे मैंने पतीला लिया, उसमें पानी डाल के गर्म कर लिया, फिर उसमें हमारा जो मैगी था वो डाला, धनिया पत्ता और मैगी मसाला डालकर इसको हम नॉर्मल सी मैगी रेडी कर लेंगे। वेट करिए, ये मैगी नहीं बनने वाला है, इसे थोड़ा सा अलग वे में बनने वाला है, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो उसके लिए आपको हमारी वीडियो को फुल वॉच करना पड़ेगा और लाइक कमेंट शेयर करना है कि नेक्स्ट वीडियो किस पर लेकर आए और ये वीडियो कैसा लगा है, आप लोग को ये सब बताना है आपको कॉमेंट में। तो इधर देख सकते हैं हमारा मैगी इधर रेडी हो रहा है, तो अब उबाल आ चुका है, तो लगभग हमारा मैगी अब बस बनने वाला है। हमें बस दो मिनट वाली मैगी रेडी करनी है यहाँ पे, तो अभी हमारा बस होने वाला है। तो आप लोग को ये क्या लग रहा है, आप लोग क्या सोच रहे हैं कि एक्चुअली में क्या होने वाला है? तो टाइटल से और थंबनेल देख के शायद आप समझ जाए। देख सकते हो अब यहाँ पे मैंने जार लिया है, जार में यहाँ पे हमारी बाड़ी की हरी धनिया है बिल्कुल ऑर्गेनिक, वो हमने इस जार में डाला। फिर यहाँ पे लहसुन की कलियाँ डाली है पाँच छः, यहाँ पे मैंने डाला है अदरक और वो डाला है क्या कहते हैं इसको, हरी मिर्च। और फिर हम इसको एक बार ब्लेंड कर देंगे तो हमारा पेस्ट रेडी होगा। तो आपको देख सकते हो बस हमारा मैगी भी इधर रेडी हो चुका है फाइनली पूरे अच्छी तरीके से। अब हमने गैस को कर दिया है ऑफ। तो आप लोग गैस करके मुझे जल्दी जल्दी बताइए कि एक्चुअली में क्या होने वाला recipe. और साइड में जो आपको दूध दिख रहा है ना, वो ऐसे ही है, वो recipe में काम नहीं आने वाला है, वो हमने गर्म कर रहे थे घर पे खाने के लिए। तो इधर देख सकते हो यहाँ पे मैंने क्या किया है, चने और आलू को बॉईल करने के लिए बिठा दिया है गैस पर। तो थोड़ा-थोड़ा आप लोग को अब समझ आ रहा होगा कि एक्चुअली में मैं क्या बना रही हूँ। मैंने ये भी नहीं देखा कि किसी ने ट्राई किया है कि नहीं, I hope बहुत लोगों ने ट्राई किया होगा, बट मुझे तो पता नहीं है। तो अभी मैं वीडियो बनाने की आवाज़ रिकॉर्ड करने के बाद देखूँगी किसी ने ट्राई किया है कि नहीं, आप लोग मुझे बताना। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक प्याज लिया है क्योंकि हमने क्वांटिटी बहुत कम था तो इसीलिए मैंने एक ही प्याज लिया है। अगर आपको गोलगप्पे ज़्यादा होंगे ना, ओ सॉरी मैंने तो रिवील कर दिया कि <laughs> गोलगप्पे होने वाले हैं। तो जी हाँ, आप लोग वैसे भी थंबनेल देख के पहचान ही जाओगे। तो इधर हमारा प्याज बारीक कट चुका है, देख सकते हैं आप। तो इधर हमारा पेस्ट तो रेडी हमने कर ही लिया था, तो हम एक इसको कटोरी में निकालेंगे। तो देख सकते हो कुछ इस तरह का, आप चाहो तो इमली का भी वो बना सकते हो पानी। तो इस पेस्ट में हमने डाला नमक, और फिर मैंने यहाँ पे देख सकते हो चाट मसाला इतना सारा डाला है इसमें, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा खट्टापन आएगा तो मज़ा आएगा हमें इंजॉय मतलब खाने में। तो अभी देख सकते हो आइस की क्यूब्स डालेंगे हम, मैंने चार डाला है, आप लोग देख लेना, क्योंकि पानी भी तो हमारा कम ही है तो इसलिए हमने कम यूज़ किया हुआ है।
और गाइज़ प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को जितना हो सके सब्सक्राइब करो और फुल वीडियो देखा करो। यार बीच में आप लोग रोकते हो ना, यहाँ पे हमारा वीडियो और ज़्यादा वो होता है, तो आप लोग जितना हो सके ना सपोर्ट करो हमारे वीडियो को, ठीक है ना। फुल वॉच करेगा तभी आप लोग को समझ में आएगा, ठीक है, कि हम recipe क्या बनाने वाले हैं। और एक बीच में कुछ छूट जाता है तो फिर अच्छा नहीं बनता, और आप लोग कहते हो कि मैं अच्छा नहीं बनाती हूँ recipe, ठीक है। तो आप लोगों को फुल देखना पड़ेगा हमारे वीडियो के लिए। तो इधर हमारा पानी भी बन के रेडी हो चुका है। तो इधर मैंने एक कढ़ाई लिया हुआ है, उसमें डाला है ऑयल। मैंने यहाँ पे सरसों का ऑयल यूज़ किया कर रखा है। तो जब हीट हो जाए तो यहाँ पे मैंने रेडीमेड ही मेरे पास गोलगप्पे थे तो मैं यही यूज़ करती हूँ, मैंने बनाया नहीं क्योंकि यार बहुत वीडियो लंबा हो जाता है ये सब करने में। तो जो रेडीमेड मेरे घर पे पड़ा होता है तो मैं यही वाला बना देती हूँ क्योंकि ये मुझे अच्छा लगता है। वो तो बहुत ही अच्छा लगता है बट थोड़ा ईजी रहता है ये। तो मैंने सोचा कि चलो आप लोग के साथ यही वाला बना देती हूँ, कभी वो वाला भी अच्छे से बना के मैं आप लोग को दिखा दूँगी अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो। बट ये वाला ना थोड़ा इजी होता है, बट उस वाला टेस्ट तो नहीं आएगा उस जैसे सूजी और आटे वाला, बट हाँ काम चल जाएगा, ये भी बुरा नहीं लगता। हमारा बस पानी अच्छा होता है ना, और जो भी उसके मसाले अच्छे होंगे तो ये भी टेस्ट बढ़ा देता है। <laughs> उतना तो नहीं लेकिन काम तो चल ही जाता है। तो देख सकते हैं अभी हमारा golgappa एक बार हमने फ्राई कर लिया, तो जो बचे हुए थे उसको भी हम फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल आप हाई फ्लेम पे कर लेना, मतलब मीडियम फ्लेम पे आप इसको फ्राई कर लेना, अपने अकॉर्डिंग आप लोग समझ जाओगे कि आप लोग जब करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कितना करना है, ठीक है ना। तो इधर हमारा बस फ्राई होने ही वाला है। और जाके हमारे इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लो, उस पर भी आप लोग हमारे सपोर्ट करें। तो इधर जो भी हमने चने और आलू को उबाल रखा था उसमें हमारा पेस्ट डालेंगे जो हमारे बच गए थे, तो वो पेस्ट हम इसमें डालेंगे। और फिर यहाँ पे मैंने डाला है नमक, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल लेना। फिर यहाँ पे मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर, ठीक है गाइस। और फिर मैंने यहाँ पे चाट मसाला यूज़ किया हुआ है और फ्लेवर बहुत ही दमदार आती है। और जो मैगी का मसाला था मैंने एक रख दिया था, तो उसमें अब देखो मैगी का मसाला मैं डालूँगी, ठीक है। तो इससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, आप लोग खा के देखना एक बारी। और जो पानी था ना, पानी में भी मैंने एक मैगी, मतलब उसमें भी मैगी मसाला डाल दिया। आहा क्या मज़ा आया था, मतलब अभी मुंह में पानी आ रहा है आपको रिकॉर्ड करते वक्त भी। तो अब हमने प्याज कट किया तो हम इसमें डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैशअप मत करना वरना ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, आप ऐसे ही करके खाना बहुत ही अच्छा लगेगा। हम बस मिक्स कर देना, जो भी हमने इंग्रेडिएंट ऐड किया वो मिक्स हो जाना चाहिए एक दूसरे में। फिर क्या हमारा रेडी है। जो हमारा मैगी बनाया था सबसे पहले हम उसको उसमें डालेंगे। और फिर यहाँ पे जो भी हमने उबले हुए चीज़ें उबाली थी, आलू चने, वो सब हम डालेंगे, वो वाली मटेरियल। और फिर क्या पानी में डुबकी लगाओ, पानी में डुबकी लगाओ गोलगप्पे को और इन्जॉय करो यार। मतलब बहुत ही लाजवाब था, मैं आप लोग को पर्सनली बता नहीं सकती। एक बार ना इस टाइप का गोलगप्पे खा के देखना, बहुत ही मज़ा आता है यार। तो आप ज़रूर ट्राई करना, मैंने घर में ना सबको ट्राई करवाया। और आपने गोलगप्पे मैगी सब अलग-अलग खाए, इन दोनों को एक बार दोनों को मिला कर खाना, आप लोग को खुद कहोगे कि हाँ यार बनाया था किसी ने दमदार मैगी, मैगी वाला golgappa. तो देख सकते हो मम्मी को यहाँ पे मैंने टेस्ट करवाया, मैंने पूछा मम्मी कैसन बनल बा, तो मम्मी कह रही है कि बहुत अच्छा बा। तो यार दिल खुश हो गया क्योंकि।